Hello and welcome to our channel my dear tennis friends. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे साल के लास्ट ग्रैंड स्लैम जो कि है US Open. सो ये लास्ट का सिर्फ अब एक लास्ट ग्रैंड स्लैम बचा है, उसके बाद अब सिर्फ नेक्स्ट ईयर में ही जो ग्रैंड स्लैम है स्टार्ट होंगे। नेक्स्ट ईयर सबसे फर्स्ट जो ग्रैंड स्लैम स्टार्ट होगा ऑस्ट्रेलिया ओपन होगा। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में जो US Open की है, और इस वीडियो में हम रैंकिंग करेंगे कि कौन इस साल का US Open जीत सकता है, सबसे ज़्यादा चांसेस किसके हैं और क्यों है, कैसे कोई प्लेयर इस साल का US Open जीत सकता है मेंस में। और कुछ ऐसे डार्क हॉर्स प्लेयर के बारे में बात करेंगे कि जो टॉप के प्लेयर्स को स्टार्टिंग में अपसेट कर सकते हैं। सो, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो रहने वाला है। सो, स्टार्ट करते हैं। तो ये इस, जो इस साल का ग्रैंड स्लैम है उस ग्रैंड स्लैम का थोड़े रूल अलग होते हैं। जो मेन टूर्नामेंट्स होते हैं, thousand tournament, five eight A T P five hundred tournaments, two fifty tournaments, उनसे थोड़े रूल्स अलग होते हैं। तो ग्रैंड स्लैम में फाइव सेट्स के मैच, फाइव पाँच सेट होते हैं। जैसे और टूर्नामेंट में तीन सेट में मैच खत्म हो जाता है, तो इसमें पाँच सेट में मैच खत्म होता है, मतलब पाँच सेट होता है टोटल। तो इस टाइप से आपको स्कोर देखने को मिल जाता है। तो सबसे ईजी वे, अगर कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग प्लेयर हो और बहुत ज़्यादा वीक प्लेयर, तो ज़ीरो थ्री से कोई प्लेयर आज जीत सकता है, थ्री ज़ीरो हो सकता है। तो कम से कम एक प्लेयर को जीतने के लिए कम से कम तीन सेट जीतना ज़रूरी है। तो जै अगर वो तीन सेट जीत जाता है तो वो एक मैच जीत सकता है। और जो एक टाई ब्रेक का इसमें नया रूल होता है ग्रैंड स्लैम में कि जो फिफ्थ सेट का टाई ब्रेक होता है, जो डिसाइडिंग टाई ब्रेक होता है, वो टेन गेम्स का टाई ब्रेक होता है, टेन पॉइंट्स का। जैसे हम जनरली देखते हैं कि टूर्नामेंट्स में जो रेगुलर टूर्नामेंट होता है वो सिक्स पॉइंट टाई ब्रेक होता है, मतलब जो छः पॉइंट पहले जीतेगा दो पॉइंट के एडवांटेज से वो टाई ब्रेक जीत जाता है। पर जो ग्रैंड स्लैम में डिसाइडिंग सेट, डिसाइडिंग जो टाई ब्रेक होता है वो टेन पॉइंट टाई ब्रेक होता है। जो दस पॉइंट टाई ब्रेक में डिसाइडिंग टाई ब्रेक में जीतेगा वो उस टाई ब्रेक को जीत जाएगा। ऐसे टाई ब्रेक बहुत कम होता है ग्रैंड स्लैम में, क्योंकि पाँच सेट में भी मैच जाएगा पहले तो वो उसकी पॉसिबिलिटी कम होती है, उसके बाद भी उसमें भी टाई ब्रेक जाएगा उसकी पॉसिबिलिटी और कम होती है। पर ऐसे देखने को मिलता है कि तीन चार मैचेस में एक ग्रैंड स्लैम में टाई ब्रेक हो जाते हैं डिसाइडिंग सेट वाले। तो उसमें आपको ये बात ध्यान रखने की जो दस पॉइंट पहले जीत जीतेगा वो टाई ब्रेक जीत जाएगा। मैंने इसके वीडियो इसके ऊपर एक अलग से वीडियो बताई है टाई, टाई ब्रेक के बारे में, तो उसको भी आप देख सकते हैं। अब जो ग्रैंड स्लैम होता है वो आप tennis का ग्रैंड वो मान लीजिए, ऐसे क्रिकेट में आप वर्ल्ड कप खेलते हैं ना, तो ये tennis के लिए जो ग्रैंड स्लैम होता है वर्ल्ड कप के हिसाब से वर्ल्ड कप ही मान लीजिए tennis का। क्योंकि जो और टूर्नामेंट होता है, जो अगर आप अपने आसपास से भी लोगों से पूछोगे कि मॉन्टेरियल कौन जीता, सिनसिनाटी कौन जीता, तो उनको कुछ पता नहीं रहेगा उनके। और, और जो, जो साल भर अच्छा प्लेयर खेलते हैं वो यहाँ अच्छा नहीं खेल पाते, क्योंकि ग्रैंड स्लैम एक अलग ही लेवल का टूर्नामेंट होता है। और जो इसमें जो जीतता है वो एक मतलब उस प्लेयर में कैलिबर होना चाहिए, तभी ये एक ग्रैंड स्लैम जीत पाता है। सो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है।
सो grandslam को हम ब्यूटी ऑफ tennis कहते हैं या वर्ल्ड कप ऑफ tennis कहते हैं, जो भी आप जो भी आप कहना चाहते हैं आप उसे कह सकते हैं। और tennis ज़्यादातर मेजॉरिटी हम grandslam के बारे में ही, grandslam ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है इसमें। अगर आप कोई भी प्लेयर से tennis में खेलता है तो उससे पूछोगे उसका सपना क्या है, तो उसका सपना grandslam जीतना ही होता है। बहुत ही कम प्लेयर grandslam को जीत पाते हैं। ज़्यादातर डोमिनेशन आज तक फेडरर, नोवाक जोकोविच और नडाल का ही रहा है। इनने ही सबसे ज़्यादा grandslam मिल आपस में मिलके जीते हैं। और बाकी प्लेयर खाली ऐसे ही खेलते हैं साल भर और grandslam में हार जाते हैं। और जो साल भर अच्छा खेलता है वो यहाँ grandslam में नहीं जीत पाता, उसके लिए अलग सी स्किल चलती है। जैसे पिछले साल कनाडा ओपन में पैब्लो करेना बुस्ता जीता था, उसको कोई जानता भी नहीं होगा क्योंकि लोग आमतर आम जो लोग होते हैं वो उन्हीं को जानते हैं जो grandslam जीता होता है। क्योंकि आप जी के बुक में भी देखोगे तो कौन जीता सिंसिनाटी ओपन, कौन जीता मॉन्टेरियल, कोई नहीं पूछेगा कौन grandslam जीता है, इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं। सो tennis जो है ज़्यादातर grandslam के बारे में ही होता है और इसी टाइम पे सबसे ज़्यादा लोग देखते हैं। और वैसे ट्रेडर्स के हिसाब से भी grandslam मेरे को थोड़ा टफ लगता है ट्रेड करने में, क्योंकि साल भर आदत होती है हमें तीन सेट की में ट्रेड करने की, पर ये होता है पाँच सेट का। तो जैसे ऑड्स का डिफरेंस होता है इसमें अलग टाइप से चलता है। जैसे अगर पहले वहाँ पर रेगुलर देखो तो अगर कोई फर्स्ट सेट जीतता था तो चालीस पचास के आसपास फेवरेट लग जाता था। अगर वो सेकंड जीतता, अपोजिट प्लेयर जीतता था तो वो आराम से सत्तर अस्सी रेट का डिफरेंस ऑड्स का मिल जाता था, वहाँ पर लॉस कट हो जाता था। पर यहाँ पर ऐसा नहीं, यहाँ पर तीस चालीस पचास ऑड्स का ही डिफरेंस का मूवमेंट होता है। एक साइड जीत गया, उसके बाद दूसरा अगर अपोजिट जीत गया तो उतना आसान यहाँ पर ट्रेडिंग नहीं होती है। सब कहते हैं कि आसान होता है, grandslam में बहुत पैसा बना लेंगे, पर मुझको ये आसान नहीं लगता है, ये बहुत टफ होता है इसमें ट्रेडिंग करना। लॉस कट बुक सेट वाले ट्रेडिंग वाले ट्रेडिंग के लिए बढ़िया होता है, बाकी मैचेस इसमें अच्छे होते हैं कि प्लेयर वो अपना अच्छा performance करने की कोशिश करते हैं। सो आप देख सकते हैं, मैं टेलीग्राम में आपकी मदद करूँगा। बाकी इस आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए, यहाँ पर मैंने अपना लिंक भी दिया है प्रो tennis ट्रेडर्स करके, और यहाँ पर क्यूआर कोड भी शो किया है, तो आप यहाँ से ज्वाइन हो सकते हैं। और आप हमारे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहीं पर अब वीडियोज़ आने वाली हैं पूरे टूर्नामेंट के लिए। अब इसकी टाइमिंग की बात की जाए तो इंडिया के हिसाब से साढ़े आठ बजे से शुरू होगा और ये नाइट भर पूरा रात भर चलेगा, सुबह तक चलेगा, शायद नौ बजे नौ दस बजे तक चलेगा। टीवी में टेलीकास्ट इसका सोनी स्पोर्ट्स और सोनी लिव ऐप में मोबाइल में दिख जाएगा और 28 अगस्त से 10 सितंबर दो हफ्ते के लिए चलेगा। और इसमें पूरे 128 प्लेयर पास पार्टिसिपेट कर रहे हैं और बनेगा चैंपियन कुल एक ही। सो अच्छा टूर्नामेंट है grand slam US open. Prize money की बात की जाए तो क्वालिफिकेशन ही जो जिसने किया है सिक्सटी सिक्स लाख, जो कि बहुत ज़्यादा प्राइस होता है। तो tennis इतना चीप स्पोर्ट नहीं है, tennis बहुत अच्छा खासा पैसों वाला स्पोर्ट है। तभी यहाँ पर इंडिया के लोग ज़्यादा खेल नहीं पाते, क्योंकि इंडिया में ज़्यादा यहाँ पर फैसिलिटीज़ भी है नहीं। एक रैकेट ही यहाँ पर दस हज़ार का आता है लगभग ठीक ठाक अगर क्वालिटी का लो तो। और नोवाक जोकोविच तो वो सत्तर अस्सी एक लाख तक के रैकेट लेते हैं, क्योंकि इंडिया में तो रैकेट लेने की तो इतने लोग तो प्लेयर ऐसे क्वालि जो किसमें कैलिबर भी होता है, ख़रीद नहीं पाते हैं। और कोर्ट वोर्ट तो कहीं बनाएंगे इंडिया वाले, वो तो और महंगे जाते हैं और tennis का रैकेट नहीं खरीद पाएंगे। इंडिया से सिर्फ एक ही प्लेयर यहाँ पर US Open की क्वालिफाई में पहुँच पाई थी, वो अंकिता रैना, वो भी लास्ट में, लास्ट राउंड ऑफ क्वालिफिकेशन में डब्ल्यू टी ए में हार गई थी। सिर्फ इंडिया से कोई प्लेयर किसी को याद होगा तो सिर्फ साइना साइना मिर्ज़ा ही है जो सबसे पॉपुलर है tennis में, बाकी सब ऐसे ही ज़्यादा ऊपर तक नहीं पहुंच पाए। तो ये बड़ी बुरी बात है, पर धीरे धीरे यहाँ पर tennis का यहाँ पर इंडिया में भी देखने को मिल रहा है कि प्लेयर्स आ रहे हैं, तीन चार प्लेयर न्यू देखे हैं मैंने, तो धीरे धीरे पॉपुलर हो रहा है tennis स्पोर्ट भी इंडिया में। और बाकी जो इसमें grandslam का चैम्पियन बनेगा मेंस और सिंगल्स में, तो उसको चौबीस करोड़ रुपए मिलेंगे, जो बहुत ज़्यादा अमाउंट होता है। और total prize money sixty five million है पूरा, मतलब सब कुछ जो मिला के इनका सब कुछ जो बांटेंगे सिक्सटी फाइव मिलियन, एक मिलियन में दस लाख होते हैं, वो भी डॉलर है यहाँ पर, सिक्सटी फाइव मिलियन डॉलर। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्राइस मिलता है, इसलिए जो प्लेयर्स होते हैं मेहनत करते हैं कि अगले फर्स्ट राउंड को क्वालिफाई कर लिया तो सिक्सटी सिक्स लाख तो क्वालिफिकेशन करके ही इनको मिल चुके हैं, अब सेकंड राउंड में जाएंगे तो उनको और ज़्यादा रुपये मिलेंगे। तो जितने पैसे इनको चैलेंजर टूर्नामेंट में जीतने पे नहीं मिलते हैं, टू फिफ्टी क्लास वाले टूर्नामेंट जीतने के नहीं मिलते, तो यहाँ उनको क्वालिफाई करने में मिल जाते हैं। तो प्लेयर अपनी पूरी जी जान लगाते हैं जीतने के लिए, पर ज़्यादातर मैच या तो स्ट्रेट होते हैं या तो कुछ कुछ मैच बन पाते हैं। ऐसा नहीं है कि प्लेयर अपनी जान लगा रहे हैं तो दूसरा प्लेयर मुँह देखा जाएगा, तो स्ट्रेट भी होते हैं मैच, बहुत मैच अच्छे भी होते हैं, पर कोई प्लेयर इसमें ईजिली गिव अप वैसे ज़्यादातर मैंने देखा है नहीं करता, क्योंकि प्राइज़ मनी बहुत है, तो इसमें प्लेयर मेहनत करते हैं यहाँ पर, क्योंकि पैसा बहुत मिल रहा है। पैसा नहीं मिल रहा होता तो ऐसे ही भाग जाते हैं यहाँ से। अब यहाँ पर ट्रेंड की बात की जाए तो 2008 के बाद एक प्लेयर भी रिपीट नहीं हुआ है चैम्पियन। देखिए ये जैसे 2007 2008 में तो रॉजर फेडरर दो बार चैम्पियन बना था, पर उसके बाद से सब एक एक बार ही रिपीट में कोई आया नहीं है ऐसे, नडाल दो बार नहीं जीत पाया, मतलब कोई भी प्लेयर हर साल नया न्यू चैम्पियन देखने को मिला है। और पिछले बार भी शायद alcaraz का वैसे किस्मत बहुत तगड़ी थी, क्योंकि नोवाक djokovic पिछले साल खेल नहीं पाया था, उसको कोविड ने का इंजेक्शन नहीं लगाया, मतलब उसने इंजेक्शन नहीं लगाया, मैं खेलूँगा ही नहीं तुम्हारे पर इंजेक्शन नहीं लगाऊंगा मैं, तब भी मैं नहीं खेलूँगा, तुम मुझको मन मत खिलाओ। तो यूएस ने उसको खिलाया नहीं, इंजेक्शन नहीं लगाया था क्योंकि उसने कोविड का, तो इसलिए उसको वैसे ही डिस्क्वालीफाई कर दिया टूर्नामेंट से। और पिछली बार नडाल भी फिट ही था और नडाल भी खेलता तो नडाल भी जीत सकता था। चलो बढ़िया है, पर alcaraz यहाँ पर आ गया, उसका पिछले साल से ही उसका मतलब डेब्यू टाइप का हो गया, मतलब सब लोग उसको पिछले साल से US Open का जब वो चैम्पियन बना तब इसे जानना शुरू करा लगभग मोस्टली लोगों ने उसे। और इस साल का भी वो डिफेंडिंग चैम्पियन है, पिछले साल वो जीता था क्योंकि।
अब यहाँ पर हम इसके बाद मैं रैंकिंग कर रहा हूँ। इट मैं रैंकिंग इस टाइप से की है कि टॉप एट प्लेयर की मैं जो जीत सकते हैं अपने हिसाब से, मैंने अपने ओपिनियन के हिसाब से यहाँ पर रैंकिंग की है। जो सबसे वन पोजीशन पर रहेगा उसके सबसे जीतने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे और जो एट पोजीशन में है उसका जीतने के चांसेस का मतलब कम होते रहेंगे। वन सबसे ज़्यादा, टू से कम, थ्री से कम, फोर उससे कम, फाइव से कम, एट सेवन से कम और एट सबसे मतलब कम चांसेस होंगे। पर इन इनके बाहर अगर कोई यहाँ पर आया चैम्पियन तो मुझे थोड़ा शौक होगा, क्योंकि थोड़ा मैंने प्रेडिक्शन सोच समझ के की है। सो आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो एट्थ नंबर पर मैंने यहाँ पर दो प्लेयर्स को रखा है, दोनों यहाँ पर ठीक ठाक यहाँ पर टॉप एट टेन में ही रहते हैं साल भर में, सिस्तिपास और टेलर फ्रिट्स। तो दोनों ही ठीक ठाक प्लेयर हैं। यहाँ पर जो सिस्तिपास है वो हार्ड कोर्ट में अच्छा खेलता है, सर्व और सर्विस दोनों की ठीक ठाक है। बैक हैंड फोर हैंड भी बढ़िया है। थोड़ा सिस्तिपास का बैक हैंड में थोड़ा यहाँ पर उतना ज़्यादा एरर रहता है, थोड़ा उतना ज़्यादा उसका परफॉर्मेंस बैक हैंड का इसका सूट नहीं करता। और यहाँ पर दोनों के फॉर्म उतना अच्छा खासा नहीं रह रहा है। जो सिस्तिपास है वो तो हर राउंड में ही स्टार्टिंग में अगर रिसेंट के टूर्नामेंट्स आपने देखे होंगे तो अर्ली एग्जिट कर रहा है। और तो अब तो इसका जो पोला बडोसा है, जो इसकी नई नई गर्लफ्रेंड बनी है, वो तो इस साल खेलने ही नहीं वाले। इस साल उसने पूरा एग्जिट ले लिया, अगले साल ही आपको देखने को मिलेगी। उसको इंजरी हो गई है, US Open भी नहीं खेली और इस साल अभी खेलेगी ही नहीं पौला बडोसा। तो इसका पता नहीं क्या होगा, ये थोड़ा थोड़ा सदमे में भी जा सकता है। और इसका सबसे जो फर्स्ट मैच है वो माइल्स से राओनिच से है, जो भी बहुत सॉलिड खेला है। पिछले मैच में उसने एक ही मैच में चालीस के आसपास उसने एस मार दिया था, तो ऐसा भी हो सकता है इसको फर्स्ट राउंड में ही बाहर हो जाए। और इसका जो ड्रॉ है उतना आसान नहीं है, पर क्योंकि ये टॉप टेन में लगभग रहते हैं और कंसिस्टेंट रहते हैं, इसलिए मैंने इनको टॉप एट में रखा है। यहाँ पर एट पोजीशन में इन दोनों को रखा है। टेलर फ्रिट्स को भी रखना पड़ा क्योंकि ये एक तो यूएसए का है और यूएसए इसको बहुत क्राउड सपोर्ट मिलेगा और ये ठीक ठाक ही प्लेयर है, तो इसको रखना यहाँ पर बनता था। तो एट पोजीशन में यहाँ पर ये दोनों हो गए। अब सेवन्थ पोजीशन पे यहाँ पर टॉमी पॉल, ये भी यहाँ पर होम प्लेयर है और ये अच्छा खासा खेलता है। फोर हैंड बैक हैंड इसका सॉलिड है, फोर हैंड इसका थोड़ा मेन स्ट्रॉन्ग पॉइंट है और इसने लगभग हमेशा टॉप प्लेयर को चैलेंज ज़रूर दिया है। अल्कराज को भी इसने एक दो बार शायद हराया है और अच्छा कंपटीशन देखने को भी मिलता है अल्कराज और इसके बीच में जब भी मैच होता है। पिछला मैच भी इसका थ्री साइडर तक गया था अल्कराज के साथ। तो अच्छा प्लेयर है, होम सपोर्ट भी इसको मिलेगा और यहाँ पर अच्छा यहाँ पर कॉन्फिडेंस इस पर लग रहा है मेरे को, तो ये डीप रन तक कर सकता है। तो क्वार्टर फाइनल्स में इसको शायद मेरे हिसाब से पहुँचना चाहिए। पर इसका जो ड्रॉ है उस ड्रॉ में मतलब इस टाइप से ड्रॉ डिसाइड होता है कि 128 प्लेयर्स खेलते हैं तो ऊपर वाले सेक्शन में 64, नीचे वाले सेक्शन में 64, तो दोनों सेक्शन से एक एक सेमीफाइनलिस्ट आता है। बाकी वो दोनों आपस में कम्पीट करके फाइनल में प्लेयर जाते हैं टॉप सेक्शन और बॉटम सेक्शन से। तो टॉप सेक्शन से सेमीफाइनल होगा, बॉटम सेक्शन का सेमीफाइनल होगा, उसमें से फाइनलिस्ट जाते हैं।
अब सिक्स्थ नंबर पर मैंने, मैं रखना तो रुबलेव को चाहता था, पर क्योंकि इसका रिसेंट का जो फॉर्म है बहुत ही घटिया चल रहा है। स्टार्टिंग के फर्स्ट हार्ड कोर्ट सीजन इसका जो अभी चला है बहुत ही ज़्यादा ख़राब चला है। रिसेंट के टू दो तीन हफ्ते आगे देखे तो ये बहुत लो लो प्लेयर से आ रहा है, तो इस पर उतना ज़्यादा भरोसा मेरे को वैसे थोड़ा कम हो गया है। पर मेरे को अगर अगर इसका कॉन्फिडेंस वापस लौट आए तो मैं हंड्रेड परसेंट रुबलेव को ही प्रेफर करूँगा ह्यूबर्ट हुकराज से, क्योंकि ये ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस ग्रैंड स्लैम में करता है और डीप रन्स ये यहाँ पर ग्रैंड स्लैम में करता है। तो यहाँ पर मुझे दो ऑप्शन रखने पड़े क्योंकि यहाँ पर जो ह्यूबर्ट हुकराज है उसको भी हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। ये भी बहुत सॉलिड खेलता है और सर्व बॉट है, सबसे लगभग तगड़ी जो टॉप टेन में सर्विस है वो इसी की है और लगभग ये बीस के आसपास तो एस एक मैच में मारता ही है। और जो भी बहुत ज़्यादा प्रेशर पॉइंट होते हैं उसमें ये अपनी जैसे थर्टी फोर्टी हो रहा होगा अपना, उसके यहाँ पर एस इसकी ऐसे काम चलती है, उस पॉइंट में यहाँ पर एस मार के बच जाता है। तो यहाँ पर अच्छा कंपटीशन भी इसका रिसेंट का फॉर्म भी बहुत सॉलिड है। अल्कराज को भी इसने थ्री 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 सेट तक खींच दिया था, तो इस प्लेयर में भी यहाँ पर आप ध्यान दे सकते हैं। तो सिक्स नंबर पे सिक्स पोजीशन में ये दो प्लेयर रहेंगे। इसमें वैसे ज़्यादा प्रेफरेंस अगर एक चूज़ करने की बात की जाए तो मैं रूबलेव को करूँगा। फिफ्थ पोजीशन की बात की जाए तो यहाँ पर कैस्पर रूड और साशा ज़ेवरेव, इन दोनों में मेरे को फिर से इस बार कन्फ्यूज़न हो गया था। तो इसमें अगर ऐसे प्रेफरेंस की बात की जाए तो मैं इसमें कैस्पर रूड करूँगा, क्योंकि पिछले साल का भी ये फाइनलिस्ट है, कार्लोस अल्कराज के साथ इसका फाइनल हुआ था और ये बहुत ही अनलकी खिलाड़ी है। फाइनल में इसने इस साल शायद चार पाँच बार, तीन चार बार ये फाइनल खेल चुका है ग्रैंड स्लैम के, पर एक बार भी नहीं जीता है और हमेशा ये फाइनल में बाहर हो जाता है। जो भी इसके सामने आता है, एक बार इसको अल्कराज ने हराया, एक बार इसको नडाल ने हराया, एक बार इसको जोकोविच ने हराया। तो फाइनल में जो आते हैं इसके अगेंस्ट बहुत टॉप के प्लेयर आते हैं और ये वहाँ पर हार जाता है। पर बहुत ही कंसिस्टेंट खिलाड़ी है, हर ग्रैंड स्लैम में ये डीप तक जाता ही है। पिछले साल के US Open में भी अल्कराज के साथ फाइनल हुआ था इसमें जो उसको ये हार गया था। तो इस साल इसको अपने US Open के पॉइंट भी सेव करना है तो अच्छा खेलना चाहिए। और इस टाइप का प्लेयर है कि इस पर भरोसा आप कर सकते हो। ये अपने खुद जो नीचे प्लेयर होते हैं उनसे नहीं हारता ज़्यादातर, ऐसे देखने को मिलता है। जो इसके ऊपर कैलिबर वाले प्लेयर होते हैं उन्हीं से ये हारता है। अब यहाँ पर यहाँ पर साशा ज़ेवरेव को मैंने रखना पड़ा क्योंकि ये बहुत सॉलिड खेला है। यहाँ पर इसने मेदवेदेव को भी जो लास्ट टूर्नामेंट में हुआ था उसको हरा दिया था और ये फॉर्म में आते हुए दिख रहा है। पिछले साल इसको इंजरी हो गई थी इसलिए तीन चार पाँच छः महीने से गायब था। उसके बाद जब ये रिटर्न किया तब से इसने ठीक ठाक फॉर्म पकड़ी है और अभी तक इसकी सबसे अच्छी फॉर्म दिख रही है। तो इसको मुझे रखना पड़ा, पर अगर प्रेफरेंस की जाए तो मैं इस पोजीशन पे यहाँ पर कैस्पर रूड को रखूँगा। अब आती है टॉप फोर पोजीशन। अब इनके चांसेस ज़्यादा हैं कि जीतने के चांसेस जो बॉटम सेक्शन जो अभी मैंने बोला उनसे ज़्यादा है। तो फोर्थ पोजीशन पे यहाँ पर हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी वन का US Open का चैम्पियन मेदवेदेव। तो ये बहुत ही सॉलिड खिलाड़ी है मेदवेदेव का और हार्ड कोर्ट के लिए ये जाना जाता है सब।
हाँ वो इंदिरा नगर ना
जब ट्वेंटी ट्वेंटी वन में ये जीता था तो इसकी बहुत तारीफ़ हो रही थी कि बहुत सॉलिड प्लेयर है और ये है भी।
हाँ वहीं पर ही है वो लगा हुआ है।
ये मतलब बेस लाइन इसका लगभग बहुत स्ट्रॉन्ग खेलता है और थोड़ा ये आप इसको नोटिस करोगे तो थोड़ा ये जो बेस लाइन होता है इससे थोड़ा दूर खेलता है तो इससे ये हर बहुत ही मतलब सॉलिड रिटर्न प्लेयर है।
हाँ इंदिरा नगर में लगा हुआ है ना वो शक्ति नगर। हाँ तो शक्ति नगर में बनी है।
कोई भी पॉइंट ये रिटर्न करता है मतलब जो भी इसके बॉल सर्व फेंकोगे ये रिटर्न कर देता है।
हाँ शक्ति नगर मैं हाँ हाँ।
और इसका क्रॉस कोर्ट शॉट बहुत तगड़ा है और ये एक्स को एक्सपीरियंस भी है ग्रैंड स्लैम में खेलने का।
हाँ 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 हाँ।
तो इस पर भरोसा कर सकता हूँ कि ये डीप तक यहाँ पर जाना चाहिए इसको।
अब एक घंटा डेढ़ घंटा
भले इसका रिसेंट का फॉर्म बहुत अच्छा नहीं रहा है, ये एलेक्स डिमिन्योर से भी हारा है, ये साशा ज़ेवरेव से भी हार गया है, पर जब हार्ड कोर्ट की बात ग्रैंड स्लैम में आती है तो इस पर भरोसा हम कर सकते हैं क्योंकि ये अच्छा खेलता है यहाँ पर ग्रैंड स्लैम में भी।
मेरे को नंबर मैं आऊँगा फिर आऊँगा साल तो आऊँगा ही है।
तो फोर्थ पोजीशन पे यहाँ पर ये रहेगा। अब थर्ड पोजीशन में टॉप तीन के प्लेयर जो मैंने अपने डिसाइड किए हैं वो आएँगे।
हाँ हाँ मेरी बहन भी है वहाँ। और मेरी नातिनी भी है वहाँ।
तो थर्ड पोजीशन में मैंने सिनर को रखा है। अब सिनर का मैच के जो ड्रॉ के हिसाब से देखें तो अगर ज़ेवरेव यहाँ तक पहुँच गया तो ज़ेवरेव और इसका मैच एक बार शायद हो सकता है बीच में, और ज़ेवरेव का इससे हेड टू हेड जो ज़ेवरेव है इससे आगे है, तो ऐसा भी हो सकता है जब फोर्थ राउंड में इन दोनों के बीच में मैच हो तो ये ज़ेवरेव इसको हरा सकता है, इसलिए मैंने ज़ेवरेव को यहाँ पर जो फिफ्थ पोजीशन में था उसको अदर ऑप्शन में रख दिया था, क्योंकि यहाँ पर ज़ेवरेव इसके खिलाफ बहुत अच्छा खेलता है। भले ही अगर ज़ेवरेव इसको हराता है तो अल्कराज के साथ जो इन दो अल्कराज और ज़ेवरेव का मैच होगा ड्रॉ के हिसाब से, उसके बाद इन दोनों में जो जीतेगा उसके बाद अल्कराज से होगा, अगर अल्कराज बीच में नहीं आ रहा तो स्टार्टिंग में ही।
हाँ ये तो है ही है।
तो ये दो प्लेयर में मुझे ज़्यादा पसंद वैसे सिनर है, क्योंकि जो लास्ट टूर्नामेंट हुआ था इस साल इसने अपना first one thousand Masters tournament भी जीता है, तो हो सकता है ये इस साल मतलब बहुत, और इस पर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है।
मेरी जब तक बाल नहीं होता है जब तक
पहले इसके गेम में ज़्यादा वेरिएशंस नहीं थे, ये ज़्यादा ड्रॉप शॉट का इस्तेमाल ये बहुत ही कम करता है वैसे भी, पर स्लाइस साइज़ का भी कम ही करता था। पर इस साल जो इसने वन थाउजेंड मास्टर टूर्नामेंट जीता है, इसने अपने गेम में थोड़ा और वेरिएशंस लाया है।
दो महीने होने वाले।
और स्टेमिना की बात की जाए तो ग्रैंड स्लैम में आप ये बात ध्यान रखिएगा कि स्टेमिना होना बहुत ज़रूरी है कि जो थर्ड तीन प्लेयर तीन सेट में खेलते हैं प्लेयर, वहाँ पर उनको पाँच सेट तक खेलना पड़ता है, तो पाँच सेट में स्टेमिना लगता है।
हाँ
तो ये स्टेमिना भले ये पतला लूला बहुत ही पतला लगता है, पर इसके पास स्टेमिना बहुत है, पाँच सेट तक आराम से मैच खेल सकता है उसी इंटेंसिटी से जो इंटेंसिटी से ये फर्स्ट सेट खेलते हैं, फास्ट जो फिफ्थ सेट में भी उसी इंटेंसिटी से ये खेल सकता है। और इसका लेवल बहुत अच्छा दिख रहा है इस बार, तो इसके चांसेस टॉप थ्री में रखने के हंड्रेड परसेंट बनते थे, इसलिए मैंने इसको टॉप थ्री में रखा है।
हाँ हाँ मेरे को भी
और अल्कराज और सिनर का क्वार्टर फाइनल मैच हो सकता है अगर ये दोनों आपस में मिले तो वहाँ पर, तो बहुत चांसेस है कि हमें अल्कराज और सिनर का क्वार्टर फाइनल दे, मैच देखने को मिले फिफ्थ राउंड में।
अच्छा मामा के हाँ।
अब अब जो लास्ट के दो पोर्शन में आपको पता ही चल गया होगा अब तक जो जो दो पोर्शन बचे हैं वो कौन होने वाले हैं।
नहीं
सो सेकंड पोजीशन में मैंने अल्कराज को रखा है, मैंने जोकोविच को नहीं रखा है। अल्कराज क्योंकि यहाँ पर पैटर्न की बात की जाए तो यहाँ पर मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि कोई भी रिपीट रिपीटेड चैंपियन नहीं बनाया और कोई भी अपना टाइटल डिफेंड नहीं कर पाया है। US Open में लास्ट 2000 के आठ के बाद देखा जाए तो कोई भी अपना टाइटल डिफेंड नहीं कर पाया है। तो अल्कराज के लिए भी यहाँ पर थोड़ा मुश्किल ही रहने वाला है क्योंकि जोकोविच जो है बहुत सॉलिड यहाँ पर फॉर्म में चल रहा है। और लास्ट जो टूर्नामेंट हुआ था उसमें भी जोकोविच ने इसको थ्री सेट के एनकाउंटर में बहुत ज़्यादा यहाँ पर बहुत ही क्लोज मैच हुआ था और उसमें लगभग वन थाउजेंड मास्टर टूर्नामेंट का सबसे बेस्ट मैच हुआ था आज तक का।
लिया था ना नमस्कार
उसमें बहुत इसको टाई ब्रेक में हराया था। तो ऐसा भी हो सकता है इस साल भी हमें मेदवेदेव कार्लोस अल्कराज और जोकोविच का ये फाइनल देखने को मिल जाए।
से विधायक ये जैसी कोठारी
पर मुझे इस बार ऐसी फीलिंग आ रही है कि अल्कराज थोड़ा फाइनल में नहीं पहुँच पाएगा। मुझे लग रहा है ये थोड़ा फिफ्थ या सिक्स राउंड में आउट हो सकता है, पर अल्कराज को सेकंड पोजीशन से हटाना ये भी बेवकूफ़ी होगी, क्योंकि ये बहुत ट्वेंटी साल का जो ऐसा प्लेयर, इतना कंप्लीट प्लेयर मैंने आज तक नहीं देखा है।
वहाँ का
आपने भी शायद, क्योंकि जो जब बीस साल का फेडरर, नोवाक जोकोविच या नडाल थे, इसके कंपैरिजन में वो थोड़े कम ही थे जब बीस साल के थे। तो ट्वेंटी ईयर के हिसाब से सबसे बेस्ट जो कंप्लीट प्लेयर है वो अल्कराज ही है और इसका गेम जो है बहुत सॉलिड है। वैसे आप नोटिस करोगे तो जो टॉप टेन में जो प्लेयर हैं उसमें से ये इसकी नंबर मतलब सबसे घटिया सर्व होगी, सबसे जो इसके अलावा जो सबसे टॉप टेन में जो प्लेयर है उनसे इससे इसकी जो सर्व है उससे कम ही अच्छी होगी।
हाँ हाँ वही तो।
पर इसके जो शॉट्स हैं बहुत ज़्यादा पावरफुल है, जो ड्रॉप शॉट है टॉप टेन में सबसे अच्छा इसी का होगा। सबसे ज़्यादा फास्ट मूवर जो टॉप टेन में है वो यही है।
अच्छा हरीश हरीश
फोर हैंड भी इसका बहुत ज़्यादा मतलब बॉम्ब टाइप का है, मतलब खतरनाक इसका फोर हैंड है, मतलब बॉम्ब टाइप के छोड़ देता है ये अपने फोर हैंड से। तो फोर हैंड इसका बहुत सॉलिड है। बैक हैंड में भी इसके बहुत ज़्यादा सब बहुत ज़्यादा प्रिसीजन है, बहुत ज़्यादा एक्यूरेट इसका बैक हैंड भी है। और बेस लाइन गेम भी इसका बहुत सॉलिड है। बेस लाइन से एक बीट कर सकता है नोवाक जोकोविच, मेदवेदेव जैसे प्लेयर से, तो ये डरेगा नहीं उनसे मेदवेदेव या जोकोविच से खेलने में कि ये इतने बड़े प्लेयर है। और पिछले जैसे लास्ट के ग्रैंड स्लैम में तो जो विम्बलडन था उसमें तो ये चैंपियन बन गया था, पर रोलांड गारोस में ये थोड़ा नर्वस हो गया था जब, तो इस बार अभी नर्वसनेस भी इसको नहीं आने वाली क्योंकि इसको एक्सपीरियंस भी हो गया है नोवाक जोकोविच से और टॉप के प्लेयर से खेले हुए, तो इसको यहाँ पर सेकंड पोजीशन में रखता बनता था।
हाँ हाँ नवीन था हाँ वो भी था।
और आप ये एक्सपेक्ट करिए कि ये डीप रन करे इस टूर्नामेंट में भी। एंड फर्स्ट पोजीशन में आप शौक नहीं होएगा कि कौन होने वाला है, क्योंकि शौक होने की बात भी नहीं है। तो फर्स्ट पोजीशन पे यहाँ पर गोट ऑफ टेनिस यहाँ पर नोवाक जोकोविच। सो नोवाक जोकोविच को फर्स्ट पोजीशन पर रखना मेरे हिसाब से, मतलब फर्स्ट या सेकंड पोजीशन में अल्कराज और इसके बीच में ही कोई एक होना चाहिए मेरे हिसाब से।
वो धरती की है धरती से जो गोरा गोरा सा लड़का था।
अगर आप, आप भी अगर खुद भी रैंकिंग करेंगे तो इन दोनों को लगभग रखेंगे।
हाँ धनसी धनसी।
अगर आप थोड़ा जो मतलब सभी अल्कराज या जोकोविच, अल्कराज या जोकोविच को ही रखेंगे फर्स्ट या सेकंड पोजीशन में जो जीत सकता है।
हाँ चौका लड़का था गोरा गोरा सी हाँ वो हैदराबाद में नौकरी में था बड़ी अच्छी पोस्ट
हो सकता है कोई और थर्ड विनर भी हो सकता है, पर जो ज़्यादा चांसेस हैं इनकी है।
आजकल मछालियाँ मछालियाँ उसके मकान में
और ये पूरे टूर्नामेंट विनर के अगर ऑड्स से देखे जाए तो ये सिर्फ इसके टू पॉइंट वन ज़ीरो odds हैं, मतलब ये लगभग इतना तो लगभग फेवरेट ही है।
मछाली है ना गाड़ी गेट के पास।
और अगर फाइनल में पहुंच गया तो ये कम से कम पचास फोर्टी फिफ्टी पैसा फेवरेट लग जाएगा वहाँ पर टूर्नामेंट विनर के फाइनल में पहुँच जाएगा तो चालीस पचास ये फेवरेट तो तीस चालीस तो ये मिल ही जाएगा अगर फाइनल पहुँच गया तो उस मैच में थर्टी फोर्टी फेवरेट यहाँ पर होगा। तो ये बहुत टॉप का प्लेयर है और बाईस ग्रैंड स्लैम जीत चुका है। और इस साल अगर ये ग्रैंड स्लैम वाला जीतता है तो ये सबसे ज़्यादा जीतने वाले की बराबरी कर देगा। जो यहाँ पर सबसे ज़्यादा टॉप के ग्रैंड स्लैम का नंबर है शायद, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो वो ये उस उसकी बराबरी करेगा, twenty slam twenty third grand slam में जीत जाएगा। और इसका इस साल का सबसे ईजीएस्ट ड्रॉ लगभग मिला है इसको। आपको ड्रॉ की बात की जाए तो फर्स्ट राउंड में इसको मुलर से खेलना है, तो मुलर को इसको आ, आ, मुलर तो आसानी से इससे हार जाएगा। सेकंड में जपाता मिलर मिराल से इससे इसका मैच होगा, उसको भी आसानी से ही हरा देगा। लस्लो डीजरी जो क्ले कोर्ट का प्लेयर है जनरली, उसको भी आसानी से ही हरा देगा। फोर्थ पोजीशन में जो अगर एलियासीम है कनाडा का, उसका तो डिजास्टर डिजास्टर सीज़न चल रहा है, इतना घटिया सीज़न चल रहा है, उसको भी आसानी से हरा सकता है। या तो सेरुंडोलो आएगा फोर्थ राउंड में या तो एलियासीम आएगा, तो इन दोनों को भी आसानी से हरा सकता है। क्वार्टर फाइनल में सिस्तिपास या टेलर फ्रिट्स आएंगे, जो कि बहुत ही यहाँ पर सिस्तिपास तो बहुत घटिया फॉर्म में चल रहा है, हो सकता है यहाँ पर तक पहुँचे भी ना, और फ्रिट्स को भी आसानी से हरा सकता है। सेमीफाइनल में इसका ड्रॉ के हिसाब से आप पता कर लगा सकते हो कि किस कौन कौन इससे मैच हो सकता है। तो उसी के बेसिस में बता रहा हूँ कि सेमीफाइनल में इसका मैच रूने या कैस्पर रूड से हो सकता है। तो इन दोनों में भी रूने तो खैर मुझको लगता नहीं है यहाँ तक पहुँचेगा, क्योंकि उसका तो और भी ज़्यादा घटिया फॉर्म चल रहा है। तो इस इन दोनों में से कोई भी इसके साथ खेले तो फाइनल तक तो लगभग इसका ड्रॉ बहुत ही सिंपल है। अगर इसको कोई इंजरी नहीं हुई, क्योंकि अब एज हो चली है थर्टी सिक्स ईयर, कोई आसान बात नहीं होती है। थर्टी सिक्स ईयर में यहाँ पर प्लेयर आराम से रिटायर ले लेते हैं, पर यहाँ पर क्योंकि इसका फिटनेस बहुत ही ज़्यादा सॉलिड है थर्टी सिक्स ईयर ईयर्स में भी, और बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर अच्छा अभी भी यहाँ पर फिट ही लग रहा है मेरे को। और इसकी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट ये है कि इसका मेंटल इसका सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है, ये मतलब हार ही नहीं मानता है। अगर आपने फेडरर के साथ भी इसका ग्रैंड स्लैम के फाइनल देखे होंगे तो यहाँ पर एक गेम पूरा पीछे था, तब भी वहाँ से ये इसको फेडरर को बहुत बुरा हराया था इसने, शायद 2019 के जो फाइनल हुआ था यहाँ पर उसको बहुत बुरा, मतलब फेडरर जीतने ही वाला था उस मैच में, पर भी वहाँ से इसने कमबैक करके, मतलब कमबैक का किंग है, मतलब इससे ज़्यादा मेंटल स्ट्रॉन्ग प्लेयर शायद ही कोई होगा टेनिस में।
तो और इसकी सर्व भी यहाँ पर जो हार्ड कोर्ट है इसका लगभग फेवरेट सरफेस है और सब इसके फेवरेट सरफेस में इसको हराना उतना ईजी नहीं रहने वाला है। और सर्विस भी यहाँ पर इसको इसकी मदद करती है हार्ड कोर्ट सर्विस जो होती है इसकी फास्ट मूव करती है हार्ड कोर्ट्स में, तो सर्विस का एडवांटेज भी इसको मिलेगा। और फोर हैंड बैक हैंड तो इसके सबके सॉलिड हैं ही, क्योंकि ये टॉप का प्लेयर है, ऐसा तो हो नहीं सकता कि इसके फोर हैंड बैक हैंड तो घटिया और एक बाईस grandslam जीत जाएगा। तो ये टॉप का प्लेयर है नोवाक जोकोविच। और एक्सपीरियंस की बात की जाए तो उससे ज़्यादा एक्सपीरियंस शायद ही यहाँ पर इस टूर्नामेंट में, इस grandslam में किसी के पास होगा। तो सब सब लगभग सारी कंडीशन इसके पास हैं कि ये US Open जीते। सो आप एक्सपेक्ट भी यही कर सकते हो कि ये US Open जीते, और मैं भी यही चाहता हूँ कि US Open Carlos Alcaraz ना जीत के नोवाक जोकोविच ही जीते। अब बात की जाए कि कौन यहाँ पर अपसेट कर सकते हैं प्लेयर, तो डार्क हॉर्स प्लेयर्स की बात की जाए तो रूने, वैसे मैं इसको इंक्लूड करना नहीं चाहता था क्योंकि इसके लगभग आप पाँच मैच देखो पिछले लास्ट, तो पाँचों पाँचों में इसको हार मिली है और उसकी फिटनेस भी अच्छी नहीं दिख रही है। पिछले पाँच मैचों में शायद एक दो मैच में तो ये रिटायर ले लिया था और बहुत ही इसकी बहुत ही घटिया यहाँ पर फॉर्म चल रही है और ये यहाँ पर अच्छा नहीं दिख रहा है, यहाँ पर फिटनेस भी इसकी अच्छी नहीं है। पर क्योंकि ये नंबर फोर का प्लेयर है इसलिए मैंने इसको डार्क हॉर्स में खाली ऐसे रख रखा है। वैसे मेरे को इसमें भरोसा नहीं है कि ये ऊपर तक जाएगा, स्टार्टिंग में इसका अपसेट हो सकता है या बाहर हो सकता है। यहाँ पर यहाँ पर डी मिनौर है, यहाँ पर डी मिनौर बहुत सॉलिड फॉर्म में चल रहा है क्योंकि इसने रिसेंट में फाइनल तक गया था सिनर के साथ और उसके नेक्स्ट टूर्नामेंट में भी ठीक ठाक खेला था। तो एलेक्स डी मिनौर यहाँ पर पे आप ध्यान रखते हो, ध्यान रख सकते हो, टॉप प्लेयर को अपसेट कर सकता है यहाँ पर। अब फ्रांसिस टियाफो यहाँ पर इस पर भी आप नज़र रख सकते हो क्योंकि ये ये जो है ये यूएसए का प्लेयर है और ये होम क्राउड इसको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। सबसे ज़्यादा लगभग सपोर्ट जो है ये फ्रांसिस टियाफो को ही मिलता है लगभग, यहाँ पर मैंने नोटिस किया है यूएसए में। और ये अच्छा खासा हार्ड कोर्ट में खेलता है, तो आप इस पर ध्यान दे सकते हैं। And second is Jordan Thompson, ये ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर है और ये सॉलिड खेलता हुआ आ रहा है, बहुत सॉलिड खेलता हुआ आ रहा है यहाँ पर। इसका जो रिसेंट लास्ट मैच हुआ था ये अल्कराज के साथ हुआ था और अल्कराज को भी इसने तीन सेट तक यहाँ पर ले गया था, जो कि बच्चों का खेल नहीं है। अल्कराज को जो तीन सेट तक ले जा सकते हैं उनमें दम होता ही होता है, तो इस पर भी आप ध्यान रख सकते हैं। एंड थर्ड प्लेयर जो इस पर इस पर कुछ वैसे प्रेडिक्शन कर नहीं सकते अलेक्जेंडर बुबलिक पे, क्योंकि ये बहुत अनसीरियस प्लेयर है। ये यहाँ पर अंडर आर्म सर्व मारता है, ड्रॉप शॉट अलग ही टाइप के मारता है, पर अगर इसलिए सीरियस हो गया तो ये बहुत सॉलिड प्लेयर है, तो इसलिए इसको यहाँ पर डार्क हॉर्स में रखना बनता है। अब फिफ्थ पोजीशन में यहाँ पर मैंने मार्टन फुचोविच को रखा है, ये भी बहुत अच्छा, इसको ड्रॉ सही मिला है इसलिए आगे तक पहुँच सकता है मार्टन फुचोविच, तो इस पर भी आप ध्यान दे सकते हैं, ये भी अपसेट कर सकता है बड़े प्लेयर्स को। फर्स्ट मैच इसका कोडा के साथ है तो उसको भी अपसेट कर सकता है, तो इस पर भी आप ध्यान दे सकते हो। और बाकी आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन हो जाइए क्योंकि वहाँ पर ही हम US Open कवर करेंगे, सो आपका वहाँ पर ज्वाइन होना मस्ट है और बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन वहीं पर प्रोवाइड करते हैं जो यूट्यूब में प्रोवाइड नहीं कर सकते हैं। सो आपका टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन होना बहुत ही मस्त है।
और हमारे जो यूट्यूब चैनल है उसको भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी टाइप का कंटेंट जो है वो आने वाला है पूरे US Open में। सो आप इसे मिस ना करिए, इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिए ताकि आप जो भी नया वीडियो है उसे देखना ना भूलें। और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा क्योंकि मेहनत लगती है ऐसे वीडियोस बनाने में और टाइम यहाँ पर जाता है। सो आपको वीडियो अच्छी लगी हो, so thank you for watching the video, have a nice day.